एक गांव में तीन किसान रहता था। एक का नाम रामू, श्यामू और सोहन था। तीनों दोस्त गहरी आपस में मित्रता थे और ये एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते थे। अपना व्यापार चलाने के लिए वो तीनों गांव में जाके नज़दीकी जंगल से लकड़ी काट काट कर नज़दीकी बाज़ार में बेचा करता था। तीनों दोस्त आपस में काम झाम मिलकर करता था। एक दोस्त लकड़ी काटता था तो दूसरा उसे ट्रॉली में जाके रख आता था। इस तरह से तीनों दोस्त आपस में काम बांट बांट कर अच्छी तरह से नियमित रूप से करते रहता था। इन तीनों का व्यापार लकड़ी बेच के अच्छा खासा घर परिवार चला लेता था और तीनों दोस्त आपस में हंसी खुशी रहता। जंगल से लकड़ी ले जाने के लिए इन तीनों दोस्तों ने एक बैलगाड़ी खरीद रखा था, जिसमें दो बैल काम करता था। इन तीनों मिलकर लकड़ी का गट्ठा इस बैलगाड़ी पे लोड कर दिया और बारी बारी से इसे पूरी अच्छी तरह से बांध दिया। ये तीनों बहुत मेहनती था और इसका परिणाम उसे लास्ट में लकड़ी बेचने के उपरांत राशि के रूप में मिल जाता था और तीनों आपस में बराबर हिस्सा में बांट लिया करता था। शाम होने से पहले उसे बाज़ार पहुंचना होता था और वो बाज़ार लकड़ी बांध के बाज़ार के लिए निकल गया। रास्ता वही गांव के पगडंडी द्वारा गुजरता था और रात होते होते सारे लकड़ियां गांव के बाज़ार में अच्छे कीमतों पर बेच आता था।